30 अक्टूबर 2024 करवा चौथ व्रत कैसे आप पूजा करें, कैसे अकेले हैं तो करवा फेरें और करवा कितने रखने हैं, पूरी जानकारी पूरी विधि इस वीडियो में है जो कि आपके काम की रहेगी। ध्यान से सुनिएगा और अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले आप सभी जिस स्थान पर भी बैठे उस स्थान को शुद्ध कर लीजिए। आपका मुख पूर्व पूजा करते हुए पूर्व या उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। एक इस तरह से आपको कलश लेना होगा। यह पहले से भी हमारे यहाँ तो ऐसा रिवाज है कि हमारे पास रहता है यह शादी के टाइम से। इसमें हम जल भरकर सूर्य देवता को अर्घ देंगे, क्योंकि यह जो है करवा के समान ही होता है, अर्थात इसकी कुप्पी सी बनी रहती है, कहने का अर्थ है। दूसरा नया एक बाजार से खरीदना होता है। कई लोग इसे चीनी का खरीद कर लाते हैं, परंतु आप करवा के लिए एक नया करवा खरीदना चाहते हैं तो मिट्टी या चीनी का जैसा भी है इसे आप खरीद लीजिएगा। इसमें आप सभी ड्राई फ्रूट भर सकते हैं, कई लोग खिल वगैरह भी इसमें भरते हैं। साथ ही इस पूजा में शिव भगवान की पूजा होती है और गणेश जी महाराज की पूजा चौथ व्रत में आवश्यक है, तो मैंने शिव परिवार लिया है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। साथ ही आप सभी को एक लोटा, अगर चाहे तो आप दीप कलश स्थापित करें, नहीं तो कलश स्थापन नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, इसे स्किप कर सकते हैं। आप सभी को जो जल का लोटा है उसे भर लेना है, थोड़ा गंगा जल डालकर उसमें आप सभी जो है विशेष तौर पर जो अशोक के या आम के या जो भी शुद्ध पत्ते होते हैं वह पाँच सात लगा लीजिए। जल कलश के अंदर आप हल्दी की गांठ, एक रुपये का सिक्का, दूर्वा, फूल और गेहूं के दाने, यह पांच चीज़ें डाल लीजिएगा। अब उसके ऊपर एक पूर्ण पात्र गेहूं का पात्र रख लीजिए, चावल का भी रख सकते हैं, और एक दीपक रख लीजिए। जो आप पत्ते लाए हैं उनमें आप रोली चंदन लगा लीजिए और जो कलश है उस पर स्वास्तिक बना लीजिए और मुख पर कंठ बांध लीजिए। तो इस तरह से कलश स्थापन किया जाता है। यह हमारी पूजा को पूर्ण करता है। इस दिन हम श्री कलश नहीं दीप कलश स्थापित करेंगे, क्योंकि थोड़ी देर की यह पूजा है। अब इसे जो हमारा माता रानी की मूर्ति है चौथ माता की, उसे दाहिनी तरफ रख देंगे। अब हर साल मूर्ति लाना ज़रूरी नहीं है, आप जो है हर साल पुराना पोस्टर भी काम में ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस तरह से आपको रखना है। पूजा सामग्री का एक अलग से वीडियो मैं आपको दूंगी, तो आप सभी वीडियो के साथ, चैनल के साथ बने रहिए। सबसे पहले आप सभी को जो एक कलश है जिससे आप इससे चंद्र देवता को अर्घ देंगे, यह आप सभी को अच्छी तरह से जो है टिक्की वगैरह लगा लेनी होगी। एक दूसरा जिसमें आप सभी दान के रूप में जो माता गौरा को आपको रखना है उसे आप सभी को रख लेना होगा। इसके अंदर आप ड्राई फ्रूट या खिल बताशे भर सकते हैं। अब पूजा की स्थल पर आप सभी को जो आप जिससे चंद्रमा के दर्शन देंगे वह छन्नी वगैरह रख लीजिए। अगर गौरी गणेश की अलग से स्थापना करना चाहते हैं तो सुपारी वगैरह से आप कर लीजिएगा, नहीं तो शिव परिवार आप रखते हैं तो ज़्यादा शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है। अपने ऊपर जल के छींटे ले लीजिए और बाजार से लाई हुई वस्तुओं पर शुद्धता की भावना करते हुए जय माता दी, हर हर महादेव या जो भी आपको मंत्र आते हैं जय चौथ मैया कहते हुए आप सभी जो है व्रत का संकल्प ले लीजिए। अपने दाहिने हाथ में थोड़ा सा अक्षत और पुष्प लेकर अपना नाम गोत्र बोलें और प्रार्थना करें कि हे माता रानी, आज मैं निर्जल व्रत करने जा रही हूँ या जैसा भी व्रत करें मेरे करवा चौथ व्रत को सफल करें, ऐसी प्रार्थना करते हुए आप सभी नीचे जो है संकल्प को छोड़ दीजिए। अब आप सभी हमेशा एक दीपक पूजा में सबसे पहले लगा लीजिए, यह हमारे दीप कलश को परिपूर्ण कर देगा। और साथ ही कलश के नीचे थोड़ा गेहूं रख दीजिएगा, चाहे तो अष्टदल कमल बनाए, इच्छा आपकी है। सबसे पहले किसी भी पूजा में गणेश जी महाराज की पूजा होती है, तो आप सभी को इस दिन चौथ व्रत गणेश जी को ही समर्पित है। अलग से सुपारी के गणेश जी बना सकते हैं, नहीं तो इस तरह से परिवार आप ला सकते हैं। गणेश जी को रोली, चंदन मोली, अक्षत, दुर्वा, यज्ञोपवीत और सुपारी वगैरह सारी चीज़ें समर्पित करेंगे। इसी तरह से माता पार्वती और गौरी गणेश सभी का पूजन कर लेंगे शिव परिवार का। अब जो करवा चौथ माता की पूजा है, प्रतिमा है, उसमें भी जो सभी देवी देवता अर्थात जो भी कथा में वर्णित व्यक्ति है और चौथ माता है, उनको भी सभी को तिलक लगा देंगे। साथ के साथ हमारा बाजार से जो करवा आया है, हम लाए हैं, उस पर भी चंदन रोली वगैरह लगा देंगे। साथ के साथ छन्नी वगैरह है तो उस पर भी रोली चंदन लगा देंगे। साथ ही जो हमने दीप कलश लगा रखा है उस पर भी रोली चंदन मोली अक्षत इत्यादि समर्पित करेंगे। बात आती है सास की थाली कैसे निकालें, जिसे कि अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से संबोधित किया जाता है। तो उसमें आपकी इच्छा है, आप जो है सास के लिए साड़ी लाना चाहते हैं, सूट लाना चाहते हैं तो वह लेकर आएँ। अगर आपकी सुहाग सुहा सास सुहागिन है तो उनके लिए सुहाग की सामग्री लाएं। अगर सास सुहागिन नहीं है तो आप अपनी जेठानी को भी सुहाग की सामग्री दे सकते हैं। आवश्यक नहीं है कि बहुत अधिक चीज़ें लाई जाए, कम ज़्यादा जितना भी है आप अपनी सास को या सास को ज़रूर से दीजिएगा। उन्होंने आपको जो है सुहागिन बना रखा है, अपना पुत्र दे रखा है, तो उन्हें ऐसा ना समझे कि वह जो है सुहागिन नहीं है तो कुछ ना दे, परंतु उनको देना कुछ ना कुछ ज़रूर से है। उनको धन्यवाद स्वरूप सुहाग की सामग्री आप अपनी जेठानी, नंद इत्यादि को भी दान दे सकते हैं, या ब्राह्मण जो है पत्नी को भी दान में दिया जाता है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे वस्त्र रूपी कलावा मैं समर्पित कर रही हूँ। आप भी इसी तरह से पूजा करें। निरंतर सुंदर मन से, सुंदर भाव से शादी का जोड़ा पहन सकती हैं। मेहंदी बिंदी अच्छी तरह से सोलह श्रृंगार युक्त हो जाइएगा। इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा सुहाग की सामग्री दान की जाती है, तो माता गौरी करवा माता को आप सभी अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार कम ज़्यादा जितनी आपसे हो सुहाग की सामग्री आप समर्पित करें। इसमें से आप ज़्यादा ज़्यादा सुहाग सामग्री समर्पित कर रही हैं तो अपने लिए भी यह सुहाग सामग्री आप काम में लीजिएगा। यह एक जो है आपके लिए प्रसाद है माता गौरी का, जो कि आपको अखंड सौभाग्य होने का वरदान देती है। थोड़ा बहुत आप दान में दे दीजिएगा। इस दिन जो आपने मीठा बना रखा है, हलवा, खीर या बाजार से लाई हुई जो सामग्री है, सभी देवी देवताओं को, गणेश जी महाराज, चौथ माता, सभी को जो है हम भोग स्वरूप इसे समर्पित करेंगे।
और जो है भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी होंगे। इक्कीस, ग्यारह, इक्यावन, एक सौ जितने भी रुपए हैं, जो भी हम चीज़ नहीं ला पाए हैं उसकी क्षतिपूर्ति के लिए बाद में इसे दान देने के लिए आप सभी यहाँ पर रुपए रख लीजिएगा। अब कुछ दाने हम अपने हाथ में गेहूं के लेंगे, आपकी इच्छा है आप कितने लेना चाहते हैं। इससे हम चतुर्थी अर्थात करवा चौथ व्रत की कहानी सुन लेंगे। कई लोग साथ में सुनते हैं, कई लोग पंडित जी से सुनते हैं ग्रुप में। आप अकेले हैं तो स्वयं से भी चुन सकते हैं, सुन सकते हैं। इसके बाद इसमें से जो गेहूं के दाने हैं इसे अपने आंचल के पल्लू में बांध लेंगे और इसी से चंद्र देवता को अर्घ देंगे। साथ के साथ अगर आप जो है चंद्र देवता को अर्घ देते हैं, जैसे दिन में सुनते हैं तो सूर्य देवता को भी अर्घ दीजिएगा। अगर शाम को चंद्र देवता को अर्घ देते हैं तो वह तो आवश्यक है ही, उसमें तो देना ही है हम सभी को, ठीक है। यह होगी सूर्य देवता को अर्घ देने की बात। कई क्षेत्रों में सूर्य देवता को अर्घ नहीं दिया जाता है, कई क्षेत्रों में जो है इसे सूर्य देवता को समर्पित किया जाता है और बाद में यहाँ जल का लोटा रख दिया जाता है दोबारा से भरकर, और शाम को इसी से चंद्र देवता को अर्घ दिया जाता है। बात कर लेते हैं सास की थाली की। तो सास की थाली में आप साड़ी, सूट जो इच्छा है और एक गिलास ले सकते हैं। मेरे पास एक दूसरा मिट्टी का पात्र था तो मैंने उसी में सास को देने के लिए ड्राई फ्रूट भर रखे हैं। इच्छा आपकी है, आप एक और अलग से करवा ले सकते हैं, नहीं तो गिलास में, कटोरी में जो आपके पास है वह पर्याप्त है। पूजा में दो करवा होना आवश्यक है, एक गौरी मैया का जो नया लाना होता है और इसे दान में दे देना होता है। एक पहले से हमारे पास कोई कलश है, कोई भी वस्तु है तो वह आप ले सकते हैं। स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, इन्हीं दोनों को जो है करवे के रूप में फेरा जाता है। सुहाग कैसे लेना होता है, जो करवा माता विराजमान है अपने जो आंचल है, चुन्नी है, उससे सात बार हे मैया मुझे सुहाग दे, मेरा अखंड सौभाग्य रखना, ऐसी प्रार्थना करते हुए अपने आंचल से अर्थात जो चुन्नी है उसके कोने से, साड़ी के आंचल से माता को आपको सुहाग समर्पित करना है, सिंदूर, और उसको अपना जूठा सिंदूर मस्तक पर लगाना है। बात आती है करवा कैसे फेरते हैं। हमेशा दाहिने हाथ को आपको उठाना है अगर आप अकेले हैं तो। जो व्यक्ति साथ में है वह तो एक दूसरे के साथ करवा फेर ही लेंगे, परंतु आप अकेले हैं तो अपने दाहिने हाथ से करवा फेरना शुरू करें। हमेशा दाहिने हाथ से एक दूसरी तरफ रखें, हे करवा मैया, हे गौरी मैया, मेरा सुहाग दे, मेरे सुहाग को अमर रखें, ऐसी प्रार्थना करते हुए सात बार आपको करवा बदलना होता है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर करवा टकराने ना पाए, इस बात का ध्यान रखते हुए इस तरह से आपको करवा बदलने होते हैं। सात बार यह प्रक्रिया होती है और माता से बस यही बोला जाता है कि माँ सुहाग दे, माँ सुहाग दे, सुहाग हमेशा बनाए रखें, यह बोलना होता है। अंत में जब हमारी पूजा हम करवा फेर लेंगे, सुहाग समर्पित कर देंगे, संपूर्ण हमारे कार्य हो जाएंगे, तो एक जो है हम जो कपूर है उसे प्रज्वलित करेंगे, एक गोलबत्ती का घी का दीपक प्रज्वलित करेंगे, उससे गणेश जी महाराज और माता करवा की, चौथ माता की आरती कर लेंगे और भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी होंगे। अब मैंने सबसे पहले जो है दीपक से आरती करी, कपूर से आरती करी, उसके बाद जो है उसके ऊपर से हम जल को घुमा लेंगे। इसे जल शीतलीकरण कहा जाता है। अब रात को जब चंद्र देवता हमें दिखने लग जाएंगे तब हम जो है चंद्र देवता को जो मैंने गेहूं जल के लोटे में डाल रखे हैं या आप सभी अपने हाथ के जो दुपट्टा है उसमें बांध सकते हैं, उससे चंद्र देवता को अर्घ देंगे। पतिदेव को जो है तिलक लगाएंगे, उनके चरण स्पर्श करेंगे और अपने पति के हाथ से जल पीकर अपने व्रत को खोल लेंगे। इस तरह से करवा चौथ व्रत की यह संपूर्ण पूजा विधि सरल सी होती है। इसमें कोई परेशान चिंता करने की कोई बात नहीं है। नया करवा सिर्फ एक ही लाएंगे तो पर्याप्त रहेगा, चाहे तो दो नए करवे आपके यहाँ रिवाज है लाने का तो आप वह भी ला सकते हैं। एक करवा आप जो है अपनी सास के लिए तो वह घर की ही है, उन्हें करवा देना हमारे क्षेत्र में आवश्यक नहीं है। एक करवा हमारा दान में दिया जाता है जो कि आसपास पंडिताइन या किसी मंदिर में दिया जाता है। एक करवा जो है आप सभी अपनी सास के लिए भी ला सकते हैं कई क्षेत्रों के हिसाब से, तो अपने क्षेत्र के हिसाब से ही आप कार्य कीजिएगा। परंतु नया करवा इस साल जरूर से हर साल खरीदना शुभ और श्रेष्ठकर माना जाता है। आपके पास कोई इस तरह से कुप्पी वाला जो कलश है या साधारण कलश भी है तो उससे चंद्र देवता को अर्घ दें। एक दूसरा जो है करवा खरीद कर लाएं, उसे आप चाहें तो अपनी सास को दान दे सकते हैं ड्राई फ्रूट वगैरह भरकर, चाहें तो आप सभी जो है पंडित जी को भी दान में दे सकते हैं। सास के लिए अलग से एक कटोरी में मैंने जैसे मिठाई वगैरह भर रखी है उस तरह से भी आप भर सकते हैं। वीडियो उपयोगी रही हो तो जय माता दी लिखें। कोई भी दुविधा हो, कोई भी कमेंट्स हो तो बताइएगा, घबराए नहीं, सभी के क्षेत्र में थोड़ा विधि विधान अलग होते हैं।